सो, हमने प्रीवियसली आर एच ग्रुपिंग तक कर लिया था, हमने दो ग्रुपिंग देखा था, that is A B O and R H, और हमने यहाँ तक कर लिया था, ठीक है। इसका मतलब हम अभी coagulation of the blood start करेंगे एंड then हम lymph that is tissue fluid start करके ब्लड वाला पार्ट को हम द एंड कर देंगे, ठीक है। बट इसके पहले कुछ मिसिंग चीज़ों को देखेंगे, जैसे कि ABO grouping is based on the presence और absence of two surface antigen, ठीक है। ABO blood group जो है ये बेस्ड है on the basis of the presence of surface antigen, ना कि plasma protein, plasma natural plasma protein, ठीक है, पहला थिंग थिंग। एंड दूसरा थिंग ये है कि antibody produced again A B antigen, ठीक है, ए हो या बी हो, तो ये तो मैंने मोटे मोटे तौर पे बता दिया कि इसमें ये एंटी बी होगा, एंटी होगा, लेकिन एंटीबॉडी का तो प्रकार होता है I G A, I, I G M, I G D, I G E, ठीक है, तो आई जी एम निकलेगा, ठीक है। एनामनेस्टिक इफेक्ट हम ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज़ में देखेंगे, और आर एच के केस में आई जी जी में निकलेगा, because second time में होता है ना, सेकंड प्रेगनेंसी। और वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा बी ब्लड ग्रुप है और सबसे कम ए बी ब्लड ग्रुप है, ये मतलब कि यूनिवर्सल रिसिपिएंट जो है, ठीक है, रिसिपिएंट जो है यूनिवर्सल, ये सबसे कम है और बी ब्लड, ब्लड ग्रुप सबसे ज़्यादा है पूरे वर्ल्ड में, ठीक है। ए बी को ए बी क्यों बोलते हैं? Because it doesn't have antibody in their plasma, because दोनों एंटीजन है। एंड ओ को यूनिवर्सल डोनर क्यों बोलते हैं? Because it doesn't have any antigen, ठीक है, तो किसी को भी दे देगा, खाली डब्बा है किसी को दे देगा, ठीक है। अच्छा, आर एच ग्रुपिंग में हमने, आ, दो तीन चीज़ बाय द प्लेसेंटा सेपरेट किया जाता है, ये लाइन से, आ, स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन आ सकता है। And R H negative person expose to R H positive blood, जो कि हमने माँ में देखा, विल फॉर्म स्पेसिफिक एंटीबॉडी, ठीक है, against the R H antigen, ठीक है, therefore R H group should must be, यहाँ तक आएगा, ठीक है। एंड then हम ये देखेंगे कि mother start preparing antibody against R H antigen in her blood, हर की जगह कुछ और एग्जामिनर कर सकता है। कैन लीक, ठीक है, हमेशा लीक हो जरूरी नहीं है, कैन लीक, ठीक है। ये वाला हमने कंडीशन देख ही लिया था। तो coagulation of the blood को हम स्टार्ट करेंगे, उसके पहले हम एक चीज़ जान लें, ठीक है। वैसे ये NCERT में नहीं है, but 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 for knowledge, जब तक एग्जामिनर स्पेसिफिकली ना पूछे हम नहीं बताएंगे, ठीक है। इंटैक्ट ब्लड वेसल्स में क्या क्लॉट बन सकता है? हाँ बन सकता है। दो प्रकार के क्लॉट होते हैं, एक तो थ्रोम्बस क्लॉट होता है, एक एम्बोलस क्लॉट होता है। एम्बोलस क्लॉट जो होता है मोर हार्मफुल होता है। क्यों होता है? बिकॉज एम्बोलस क्लॉट जो होता है कंटिन्यू मूवमेंट करते रहता है, तो डायग्नोस नहीं हो पाएगा, ठीक है। अच्छा, जो थ्रोम्बस क्लॉट है ये स्टैटिक क्लॉट होता है, ठीक है, तो ये उतना खतरनाक नहीं है जितना एम्बोलस क्लॉट खतरनाक है। ये कैन, uh, हार्ट अटैक कर सकता है, कोरोनरी आर्टरी में चला गया तो, ठीक है, पैरालिसिस कर सकता है, ठीक है। एंड एक और चीज़ हमने, अ, यहाँ पे देखा था, मिस कर दिया था। अच्छा, मैंने बोला था कि डब्ल्यू बी सी जो है vary in shape and, uh, shape not fixed होता है, वेरी करता है। जैसे कि आर बी सी का तो शेप, अ, फिक्स है भाई, बाइकॉनकेव इन शेप है, लेकिन, लेकिन, लेकिन ये शेप वेरी नहीं करता। क्यों नहीं करता, इसका रीज़न भी दे देते हैं, बिकॉज हमें पता है डब्ल्यू बी सी को फाइट करना है, ठीक है, मतलब कि हर एक जगह पे जाना है, हर एक जगह पे जाना है, तो इसका स्पेसिफिक पोजीशन होगा तो नहीं हो पाएगा, ठीक है। मान लो कहीं पतला है या टेढ़ा मेढ़ा है तो अपना ऐसे ऐसे डायापिडासिस कर करके इधर उधर मूवमेंट करके, वैसे डायापिडासिस यही दोनों करते हैं, ठीक है। तो कोई शेप नहीं होगा तो कोई भी शेप ये ले सकता है और कहीं भी घुस जाएगा, ठीक है। तो इसीलिए इसका शेप वेरी करता है, ठीक है। अब हम स्टार्ट कर रहे हैं कोगुलेशन में, ये हमने देख लिया थ्रोम्बस क्लॉट, एम्बोलस क्लॉट। अब हम स्टार्ट कर रहे हैं, उसके पहले हम मोटे मोटे तौर पे यहाँ पे बता देते हैं कैसे clotting का मैकेनिज्म होता है, ठीक है। देखो मान लो इंजरी हुई या फिर ट्रॉमा हुआ, ठीक है, तो वो क्या करेगा, स्टिमुलेट कर देगा platelets को, ठीक है। स्टिमुलेट कर दिया अगर platelets को तो platelets निकालेगा थ्रोम्बोप्लास्टिन, ठीक है, या फिर बोल दो platelets अंदर होते हैं तो ये निकालेगा इंडोथ्रोम्बोप्लास्टिन, ठीक है। ये इंट्रेंसिक दो पाथवे होते हैं, ठीक है, clotting के दो पाथवे होते हैं, एक इंट्रेंसिक पाथवे होता है, एक एक्सट्रिंसिक पाथवे होता है, ठीक है। मतलब कि दोनों clotting करा सकते हैं, अगर इंजरी हुआ, ट्रॉमा हुआ, ठीक है, तो platelets भी करा सकते हैं जो कि इंट्रेंसिक पाथवे होता है, और टिश्यू भी करा सकते हैं जो कि एक्सट्रिंसिक पाथवे होता है। दोनों एक साथ देख लेते हैं। ये अगर स्टिमुलेट हुआ platelets तो ये निकालेगा इंडोथ्रोम्बोप्लास्टिन, ठीक है। टिश्यू जो है वो निकालेगा एक्सोथ्रोम्बोप्लास्टिन, ठीक है, ये एक्सट्रिंसिक पाथवे because tissue बाहर है, ठीक है। ये दोनों कैल्शियम के साथ मिलकर, because calcium एक मैंडेटरी फैक्टर है, कैल्शियम के साथ मिलकर के और रिएक्ट करते हैं plasma प्रोटीन से, ठीक है। ये कैल्शियम के साथ मिलेंगे और plasma के जितने भी प्रोटीन है, एल्ब्यूमिन, ग्लोबुलिन, जो जो भी थे उनसे रिएक्ट करेंगे और फॉर्म फॉर्म करेंगे एंजाइम कॉम्प्लेक्स, जिसका नाम है एंजाइम कॉम्प्लेक्स है ये, ठीक है। यहाँ पे लिखा है एंजाइम कॉम्प्लेक्स। हीमोग्लोबिन क्या था, कॉम्प्लेक्स प्रोटीन था, ये थ्रोम्बोकाइनेज क्या है, एंजाइम कॉम्प्लेक्स। तो ये बनाएंगे थ्रोम्बोकाइनेज, ठीक है। क्वेश्चन आता है कि कैस्केड प्रोसेस में, ठीक है, जो क्वेश्चन आता है कि कैस्केड प्रोसेस में क्या बनता है, ठीक है, तो बहुत सारा दे देगा, थ्रोम्बिन, प्रोथ्रोम्बिन, ये सब नहीं, थ्रोम्बोकाइनेज बनता है। देखो NCERT ने यहाँ लिखा है thrombokinase, it is required for the above reaction. हम NCERT पढ़ेंगे तो देखेंगे this complex is form by a series of enzyme enzyme reaction, ठीक है, कैस्केड प्रोसेस, ठीक है। तो कैस्केड प्रोसेस से क्या फॉर्म होता है, क्वेश्चन आएगा तो थ्रोम्बोकाइनेज फॉर्म होता है, ठीक है। या फिर क्वेश्चन आएगा complex is form series of linked reaction से क्या फॉर्म होगा, तो थ्रोम्बोकाइनेज फॉर्म होगा, ठीक है, हमने देख लिया, ठीक है। तो ये दोनों आएंगे, ठीक है। कैल्शियम मैंडेटरी फैक्टर आएगा, plasma प्रोटीन से मिलेगा और हमारा बना देगा थ्रोम्बोकाइनेज, ठीक है, थ्रोम्बोकाइनेज बना दिया, ठीक है। जब तक ये इंजरी नहीं था तब तक ये सब नहीं था, ठीक है। इसीलिए तो हम देखते हैं blood में coagulation नहीं हो पाता because heparin वगैरह रहता है। थ्रोम्बोकाइनेज क्या करेगा, थ्रोम्बोकाइनेज को प्रोथ्रोम्बिनेज भी बोलते थे। प्रोथ्रोम्बिनेज क्यों बोलते हैं, because ये प्रोथ्रोम्बिन जो कि plasma प्रोटीन है, जो कि इनएक्टिव है, जो कि विटामिन के की मदद से बन रहा है, लिवर में बन रहा है, ठीक है, इसको थ्रोम्बिन में कन्वर्ट कर देता है जो कि active form of plasma protein है, ठीक है। तो प्रोथ्रोम्बिनेज, प्रो हमेशा शब्द हमें देखा था बायोटेक में भी हमने देखा था, ठीक है, डेफोडिल वाला हम देख रहे थे तो, ठीक है, ये विटामिन ए देख रहे थे तो, ठीक है। तो थ्रोम्बोकाइनेज बना दिया। अब थ्रोम्बोकाइनेज क्या करेगा, एंटी हिपैरिन की तरह हुआ करेगा, because हमें पता है कि blood में हमारा बेसोफिल है जो कि इन्फ्लेमेशन करता है, ठीक है, उसके पास होता है Heparin, histamine and serotonin vasoconstrictor. Heparin जो होता है वो जो होता है ये एंटीकोगुलेंट होता है, ठीक है। तो भाई ये तो कोगुलेशन नहीं करने देगा, ठीक है, तो थ्रोम्बोकाइनेज इस पर अटैक करेगा और इसको मतलब हटा देगा, इसके एक्टिविटी को हटा देगा हिपैरिन के, ठीक है। थ्रोम्बोकाइनेज का फंक्शन क्या होता है, एंटी हिपैरिन। थ्रोम्बोकाइनेज के लिए या फिर प्रोथ्रोम्बिनेज के लिए कौन सा विटामिन चाहिए, हम बोल देंगे विटामिन के, ठीक है, प्रोथ्रोम्बिन के लिए, ठीक है। तो ये थ्रोम्बोकाइनेज जो है एंटी हिपैरिन की तरह काम करेगा। अगर थ्रोम्बोकाइनेज नहीं है लेकिन ऑप्शन में ये थ्रोम्बोप्लास्टिन है तो ऐसे भी दे देना, ठीक है। तो प्रोथ्रोम्बिनेज बन गया या फिर थ्रोम्बोकाइनेज बन गया, ठीक है। अब ये क्या करेगा, ठीक है, अब ये क्या करेगा, ये आएगा इधर, ठीक है, in the presence of calcium, ठीक है, और प्रोथ्रोम्बिन को जो कि इनएक्टिव plasma प्रोटीन है, लीवर में विटामिन के से बन रहा था, इसको थ्रोम्बिन में कन्वर्ट कर देगा, ठीक है, जो कि एक्टिव प्रोटीन है। और हमें पता है ये कैस्केड प्रोसेस हो रहा है, मतलब कि इसका जो प्रोडक्ट है ये यूज हो जाएगा अगले रिएक्शन में। और थ्रोम्बिन जो है, ठीक है, ये फिब्रिनोजन जो कि इनएक्टिव सॉल्यूबल plasma प्रोटीन है, इसको कैल्शियम की मदद से फिब्रिन में कन्वर्ट कर देगा। तो देखो यहाँ पे कैल्शियम अगर नहीं रहेगा तो clotting होगा ही नहीं, डिले नहीं होगा ही नहीं, ठीक है। तो फिब्रिन में कन्वर्ट कर देगा। फिब्रिन इनसॉल्यूबल है, ये सॉल्यूबल था, फिब्रिन का पॉलीमर्स बनेगा, ठीक है, और पॉलीमर्स में डैमेज, ठीक है, डैमेज NCERT का लाइन है, डैमेज और डेड फॉर्म्ड एलिमेंट्स आएंगे, ट्रैप होंगे। फॉर्म्ड एलिमेंट्स का मतलब आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, platelets सभी आएंगे, ओनली करके ऑप्शन दे नहीं, ठीक है। और डार्क रेडिश ब्राउनिश कम बनेगा, ठीक है। डार्क रेडिश ब्राउनिश ही क्यों बनेगा, because हमें पता है कि फॉर्म्ड एलिमेंट आरबीसी मेजर होता है, ठीक है, इसकी वजह से, ठीक है। और इसके बाहर एक लिक्विड पार्ट निकलेगा येलो कलर का, जिसको सीरम बोलेंगे, ठीक है। सीरम क्या होता है, plasma. अच्छा, plasma क्या होता है, blood में से कॉर्पसल्स हटा दो जो कि 45% थे, ठीक है, तो plasma, plasma में से clotting फैक्टर्स हटा दो, ठीक है, because ये सभी clotting फैक्टर्स यूज हो चुका है, ठीक है, तो clotting फैक्टर्स हटा दिया तो निकलेगा सीरम। सीरम में क्या होता है, एंटीबॉडी हो गया, because plasma का सब चीज़ हमने यूटिलाइज कर दिया, प्रोथ्रोम्बिन, फिब्रिनोजन, तो एंटी ग्लोब्यूलिन बचा उसमें, ठीक है, एंड एल्ब्यूमिन बचा, तो सीरम में एंटीबॉडी निकलता है, ठीक है, ग्लोब्यूलिन, एल्ब्यूमिन ये सब निकलता है, ठीक है। तो ये मोटे मोटे तौर पे था, ठीक है। क्वेश्चन ये आता है कि प्रोथ्रोम्बिन को थ्रोम्बिन में कन्वर्ट कौन करता है, थ्रोम्बोकाइनेज या फिर प्रोथ्रोम्बिनेज करता है। फिब्रिनोजन को फिब्रिन में कौन करता है, तो थ्रोम्बिन करता है, ठीक है। नेक्स्ट, अब हम इसी चीज़ को NCERT के तौर पे पढ़ेंगे, ठीक है। You know coagulation of blood या फिर clotting, you know that when you cut your finger or hurt yourself, your wound does not continue to bleed, bleed for long time, not continue for a long time, ठीक है। Bleed को हम hemorrhage भी बोलते हैं, ब्रेन का ब्रेन हेमोरेज, ठीक है, मतलब कि खून का you know leakage, bleeding को बोलते हैं हेमोरेज, ठीक है। तो not, not सब ध्यान दो, लॉन्ग टाइम, ठीक है। और इसमें कट गया, ठीक है, तो बीपी तो कम हो जाएगा, blood जो प्रेशर लगा रहा है वो तो कम, लेकिन हार्ट कंपनसेट करने के लिए पल्स रेट मतलब कि हार्ट रेट को बढ़ा देगा, ठीक है। Usually the blood stop flowing, uh, flowing after some times, ठीक है। तो यूजुअली, हमेशा ना यूजुअली लिखा हुआ है, आफ्टर सम टाइम विटामिन के का डिफिशियंसी हो गया तो बहते जाएगा बहते जाएगा, इसीलिए जब बीबी पैदा होता है तो विटामिन के का इंजेक्शन मारते हैं। विटामिन के क्या करता है, प्रोथ्रोम्बिन को बनाएगा, ठीक है।
आफ्टर सम टाइम, ठीक है। Do you know why? क्यों? Blood exhibits coagulation और clotting in response to injury और ट्रामा, ठीक है। इंजरी और ट्रामा होगा तभी होगा, इसीलिए अगर क्वेश्चन में आ जाए कि क्या, अ, इंटैक्ट ब्लड वेसल में होगा तो नहीं, जब तक इंजरी और ट्रामा एग्जामिनर ना लिखे तो हम नहीं मानेंगे। इंजरी और ट्रामा में कोगुलेशन स्टार्ट होता है। This is a mechanism to prevent excessive blood loss from the body. You would have to observe a dark colour, देख लो डार्क होता है, रेडिश ब्राउन कम होता है, पपड़ी, uh, form in the site of cut और इंजरी ओवर अ पीरियड, ठीक है, ऑफ टाइम, ठीक है। इट इज़ अ क्लॉट, इसको क्लॉट बोलते हैं और कोगुलम बोलते हैं, ठीक है। क्लॉट बोलो, कोगुलम बोलो। Form mainly of a network of threads, ठीक है। तो फिब्रिन, ये नेटवर्क ऑफ थ्रेड मतलब कि ये पॉलीमर है, पॉलीमर से बनता है। क्लॉट किस चीज़ से बनता है? पॉली इससे बनता है, फिब्रिन से बनता है, ठीक है। ये जो कोगुलम फॉर्म मेनली, मेनली, मेनली किस चीज़ से बना हुआ है, ठीक है। अगर कोई पूछे मेनली किस चीज़ से बना हुआ तो फिब्रिन से बना हुआ है, ठीक है। पॉलीमर इनसॉल्यूबल है, ठीक है। फिब्रिन क्या है? एक्टिव फॉर्म ऑफ फिब्रिनोजेन है, पॉलीमर है, इनसॉल्यूबल है, ठीक है। In which dead, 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 अच्छे वाले नहीं, डेड, अच्छे वाले क्यों आएंगे बे? डेड और डैमेज फॉर्म एलिमेंट्स, मतलब कि तीनों, मतलब कि ब्लड के तीनों कंपोनेंट्स आर ट्रैप्ड, ठीक है। और आरबीसी ज़्यादा होता है इसीलिए डार्क रेड इज ब्राउन हो जाएगा, ठीक है, ना कि ओनली कर दे एग्जामिनर यहाँ पे देखना। अब देखो फिब्रिन थे तो फिब्रिन कैसे बना? Fibrin are form by the conversion, conversion of inactive fibrinogen जो कि plasma में थे बाय द एंजाइम थ्रोम्बिन, ठीक है। तो हमने देखा कि ये जो एंजाइम थ्रोम्बिन है इसकी मदद से फिब्रिनोजन फिब्रिन में बन गया, ठीक है, फिब्रिन एंजाइम थ्रोम्बिन, ठीक है। In turn, in turn form, thrombin कहाँ से बना? In turn thrombin form from the another inactive substance present in plasma prothrombin, ठीक है। तो थ्रोम्बिन कहाँ से बना? अनदर इनएक्टिव सब्सटेंस जो कि plasma में था, ठीक है, प्रोथ्रोम्बिन से थ्रोम्बिन बना, ठीक है। और इसके लिए कौन सा एंजाइम आया, ठीक है, N N N enzyme complex, enzyme complex, ठीक है, एंजाइम कॉम्प्लेक्स थ्रोम्बोकाइनेज, इसके में कौन आया? प्रोथ्रोम्बिन को थ्रोम्बिन में कौन कन्वर्ट हुआ? Thrombokinase is required for the above reaction, मतलब कि ये वाला जो रिएक्शन है इसके लिए थ्रोम्बोकाइनेज चाहिए या प्रोथ्रोम्बिनेज चाहिए, ठीक है। This, this, this complex is form by a series of linked enzyme, enzyme, enzymatic, enzymic reaction, ठीक है, मतलब कि कैस्केड प्रोसेस की बात कर रहा है तो कैस्केड प्रोसेस में क्या बनेगा, ठीक है, थ्रोम्बोकाइनेज बनेगा। Thrombokinase is required for the above reaction, this complex is formed by the series और लिंक एंजाइमेटिक कैस्केड प्रोसेस, ठीक है। तो thrombokinase enzymatic reaction, series of enzymatic reaction से बन रहा है, ठीक है। कैस्केड प्रोसेस बार बार जब चलता है, जब जब कैस्केड चलेगा ये टूटेगा ये चलेगा, जब जब कैस्केड चलेगा ये थ्रोम्बोकाइनेज थ्रोम्बोकाइनेज बनेगा और ये सभी प्रोसेस होते रहेंगे, ठीक है। इन्वॉल्विंग ठीक है, involving a number of factors present in the plasma in an inactive state, ठीक है। और तो, uh, you know, uh, cascade process involving a number of, और उसके साथ साथ involving a number of factors present in inactive stage, ठीक है। एग्जामिनर यहाँ पे एक्टिव कर देगा, ठीक है। यहाँ पे फिब्रिनो जो है प्रोथ्रोम्बिन की बात हो रही है, ठीक है। नेक्स्ट, Next, inactive state. An injury or a trauma stimulate the platelets in the blood to release certain factors, ठीक है। फैक्टर थ्री की बात हो रहा है, मतलब कि इंडो, एंडोथ्रोम्बोप्लास्टिन की बात हो रहा है, ठीक है, जिसे थ्रोम्बोकाइनेज बनेगा कैल्शियम से मिलके plasma प्रोटीन से रिएक्ट करके, which activate the mechanism of coagulation, ठीक है। तो इंजरी और ट्रामा हो जाता है तो स्टिमुलेट करता है platelets को, तो वो रिलीज करता है सर्टेन फैक्टर को जो कि मैकेनिज्म ऑफ कोगुलेशन को स्टार्ट कर देता है, ठीक है। Certain factor release by the tissue also, tissue भी at size of injury also can initiate coagulation, तो टिश्यू भी कोगुलेशन को इनिशिएट कर सकता है और, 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 और हमारा platelets भी, मतलब कि थ्रोम, थ्रोम्बोसाइट भी हमारा कोगुलम को, clotting के प्रोसेस को स्टिमुलेट कर सकता है, ठीक है। ऑल्सो इनिशिएट कोगुलेशन, ठीक है। यहाँ पे एंडोथ्रोम्बोप्लास्टिन, ये एक्सोथ्रोम, ये एंडोथ्रोम्बोप्लास्टिन, ये एक्सोथ्रोम्बोप्लास्टिन, ठीक है। कैल्शियम आयन जो होते हैं वो very important role in clotting, ठीक है। मैंडेटरी फैक्टर होता है, इसके बिना कैस्केड ही रुक जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट रिलीज में हम देखते हैं कि थ्रोम्बोप्लास्टिन रिलीज कर रहा है, ये प्लेटलेट है तो एंडोथ्रोम्बोप्लास्टिन रिलीज करेगा, ठीक है। या फिर प्रोथ्रोम्बिनेज या फिर थ्रोम्बोकाइनेज बोल दे तो ये क्या करता है, पहली काम एंटी हिपैरिन, हिरुडिन, ईडीटीए, ठीक है। हिरुडिन बायोटेक में हम पढ़ते हैं कि सरसों में हिरुडिन का जीन डाल के, ठीक है, तो वहाँ पे ये पढ़ देते हैं। ईडीटीए हम कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में पढ़ते हैं, यहाँ से भी क्वेश्चन आता है। एंटी हिपैरिन की तरह ये काम करता है, ठीक है। थ्रोम्बोप्लास्टिन का भी देते तो ऐसे ही कर देना है, ठीक है। अच्छा, एक बार क्वेश्चन आया था कि dash is introduce into blood stream would cause coagulation of blood, ठीक है। तो ब्लड में तो भाई उसमें ऑप्शन था fibrinogen, prothrombin, thrombo you know thromboplastin, ठीक है, और नन, ठीक है। तो हम डालेंगे थ्रोम्बोप्लास्टिन, बिकॉज अगर फिब्रिनोजन प्रोथ्रोम्बिन से होना होता है और platelets भी था तो होना होता है, या फिर platelet से होना होता तब तो भाई ये तो ब्लड में रहते ही हैं हमेशा, लेकिन ये इनएक्टिव फॉर्म में होता है इसलिए ना नहीं होता है, ठीक है। तो आंसर क्या आ जाएगा, थ्रोम्बोप्लास्टिन आंसर जाएगा। अगर थ्रोम्बोप्लास्टिन को हम इंट्रोड्यूस करते इनटू द यू नो बहती हुई ब्लड में तो वो कोगुलेशन करा देगा, ठीक है। बिकॉज टिश्यू हो गया और टिश्यू हो गया और platelets हो गया, ये रिलीज़ क्या कर रहे थे, थ्रोम्बोप्लास्टिन ही तो रिलीज़ कर रहे थे, ठीक है। तो ये हमारा कोगुलेशन वाला पार्ट खत्म हो गया, जहाँ जहाँ से क्वेश्चन आ सकता था, ठीक है। क्वेश्चन कहाँ कहाँ से आ सकता था, ये पूरे पार्ट से क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। ये क्या रिलीज़ करता है, ये क्या रिलीज़ करता है, थ्रोम्बोकाइनेज, एंटी हिपैरिन होता है, ठीक है। यहाँ पे ये आता है कैल्शियम मैंडेटरी फैक्टर है, थ्रोम्बिन यहाँ पे यूज हो जाता है, ठीक है। ये इनएक्टिव है, ठीक है, सॉल्यूबल है, ठीक है, इनसॉल्यूबल है, इसका पॉलीमर है, ठीक है। Dead damage, form element, strep red is brown, ये सीरम plasma से clotting फैक्टर हटा दो, क्या क्या होगा सीरम में, एंटीबॉडीज़ होंगे, ठीक है। थ्रोम्बोप्लास्टिन इंट्रोड्यूस करा दो तो क्लॉट हो जाएगा, ठीक है। ये सारे क्वेश्चन, ठीक है। अब हम स्टार्ट करेंगे lymph, ठीक है, या फिर टिश्यू फ्लूइड बोल दो या फिर इंटरस्टिशियल फ्लूइड बोल दो। lymph हम कब बोलेंगे, ठीक है, जब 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 लिम्फेटिक सिस्टम में होगा सब्सटेंस तो उसको lymph बोलेंगे, और जब उससे बाहर चला जाएगा तो उसको इंटरस्टिशियल टिश्यू फ्लूइड या फिर इंटरस्टिशियल टिश्यू फ्लूइड या फिर सिर्फ टिश्यू फ्लूइड भी बोल देंगे, ठीक है। इससे क्वेश्चन ये आता है, इससे क्वेश्चन ये आता है कि ये ब्लड, ठीक है, ब्लड में और ये जो lymph है इसमें क्या क्या डिफरेंस है, क्या lymph में होता है, क्या ब्लड में होता है, क्या ब्लड में ज़्यादा है, क्या lymph में नहीं है, ऐसे करके क्वेश्चन इससे आते हैं, ठीक है। और, और, और अच्छा एक और चीज़, माइटोसिस हो गया, मियोसिस हो गया और आरबीसी मतलब कि ब्लड एब्सेंट होते हैं प्रोकैरियोट्स में, ठीक है। Lymph, lymph क्या होता है, lymph को हम मोटे मोटे तौर पे क्या बोलते थे, ब्लड से, ब्लड से अगर आरबीसी और platelets को हटा दो तो हम उसको lymph बोल देंगे, या फिर हम ये भी बोल सकते हैं कि plasma, स्मॉल प्रोटीन plasma के और फ्यू डब्ल्यूबीसी मतलब कि लिम्फोसाइट और एमएन को अगर डाल दे तो वो lymph होता है। तो lymph का हम डिफिनीशन दे सकते हैं कि blood minus RBC plus platelets, मतलब कि ब्लड से आरबीसी और platelets हटा दो, ठीक है, तो जो भी बचेगा वो lymph है, ठीक है। और, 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 ठीक है, plasma, ठीक है, स्मॉल इसमें सब्सटेंस प्रोटीन ले लो प्लस डब्ल्यूबीसी, ठीक है, जो कि फ्यू में होंगे, इसको हम lymph बोल देंगे, ठीक है। यहाँ से क्वेश्चन आ जाते हैं, ठीक है। Lymph का काम क्या होता है, जैसे कि हमने plasma का कि हम देखा nutrients वाला काम था, एरिथ्रोसाइट का देखा ट्रांसपोर्ट, गैसेस ट्रांसपोर्ट का काम था, ठीक है, ल्यूकोसाइट देखा डब्ल्यूबीसी डिफेंस का काम था, ठीक है, थ्रोम्बोसाइट देखा हमने कोगुलेशन में काम आ रहा था, ठीक है, मेजरली कोगुलेशन में काम आ रहा था, ठीक है, मेज-, बहुत सारे फैक्टर्स वो निकालता है, लेकिन, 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 लेकिन देखो बहुत सारे मोस्ट ऑफ which जो होते हैं वो कोगुलेशन में काम आते हैं, ठीक है। तो हमने ये देख लिया था। अब हम lymph की बात कर रहे हैं, ठीक है, कि इसका कहाँ काम आता है, lymph का कहाँ काम आता है, ठीक है। Lymph जो है, ठीक है, ये एक्सचेंज में काम आता है, ठीक है। देखो हमारा जो है क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम है, ठीक है, इसका मतलब हमारा जो ब्लड है और सेल है डायरेक्ट कांटेक्ट में कभी नहीं होते हैं, ये एक फ्लूइड के द्वारा कांटेक्ट में होते हैं। हम हाई ऑर्गेनिज्म है, ठीक है, वी है हाई ऑर्गेनिज्म है, तो हमारे ब्लड और lymph होता है, क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम है, तो हमारा ब्लड कभी भी सेल से कॉन्टैक्ट में नहीं होता है, हमारा lymph कॉन्टैक्ट में होता है, ठीक है। Lymph को मिडल मैन भी बोलते हैं, ठीक है, because ये असिस्टिव सर्कुलेटरी सिस्टम की तरह काम करता है, ये दलाल की तरह काम करता है, ठीक है, सेल, सेल्स और ब्लड कैपिलरीज के बीच में एक कनेक्शन बनाता है, ठीक है, nutrients को इधर पहुंचाता है, because blood direct contact of cells में नहीं होते हैं, ठीक है। तो ये रिटर्न ऑफ इंटरस्टिशियल फ्लूइड जिसमें वेस्ट वगैरह होता है, बहुत सारे सामान होते हैं, वो कराता है, एक्सचेंज कराता है, return of interstitial fluid back to the blood कराता है, ठीक है। नेक्स्ट NCERT पढ़ते हैं, देन आगे देखेंगे। As the blood passes through the capillary, जब ब्लड कैपिलरी से पास करेगा, ठीक है, देखो जैसे जैसे आगे बढ़ते जाएगा तो वहाँ पे बीपी कम होते जाएगा। इसका बहुत सारा रीजन है, एक तो छोटा हो रहा है, पतला हो रहा है तो बीपी कम होगा, ठीक है, ब्लड का प्रेशर कम होगा। सेकंड थिंग इसलिए कम होगा बिकॉज ऑर्गन है, ऑर्गन में जाना है, अगर बीपी तेज रहेगा तो ऑर्गन, ऑर्गन डैमेज हो जाएगा, ठीक है। तो एक बार क्वेश्चन आएगा था कि कैपिलरी में ब्लड का फ्लो फास्ट होता है, नहीं, कैपिलरी में ब्लड का फ्लो फास्ट नहीं होगा, बीपी ज़्यादा होगा लेकिन ब्लड का फ्लो फास्ट नहीं होगा, एक्सचेंज फास्ट होगा लेकिन ब्लड का फ्लो मतलब कि बीपी फास्ट वहाँ पे नहीं होगा, ठीक है।
बिकॉज ऑर्गन डैमेज हो जाएंगे। इन टिश्यू, अच्छा टिश्यू क्या होता है, हमने देखा था एनिमल टिश्यू वाले चैप्टर में, tissue is the group of cells जिसके फंक्शन, स्ट्रक्चर और ओरिजिन सेम होता है, ठीक है। तो as the blood passes through the capillary, ठीक है, जब कैपिलरी से ब्लड पासेस होता है in the tissue, some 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 some, यहाँ पे एग्जामिनर चीटिंग करेगा, सम वाटर, ठीक है, वाटर, सम वाटर, ठीक है, अलोंग, ठीक है, अलॉन्ग विथ मेनी, ठीक है, वाटर सोल्यूबल सब्सटेंसेस, ठीक है। तो, तो जब, अ, टिश्यू से, अ, कैपिलरी से निकलता है टिश्यू से, तो सम वाटर, ठीक है, when the blood passes through capillary in the tissue, ठीक है, सम वाटर अलोंग, अच्छा ओ टू भी निकल जाता है बिकॉज ऑफ प्रेशर डिफरेंस की वजह से, ठीक है, तो सम वाटर, ठीक है, सम वाटर, ऑल वाटर नहीं, बिकॉज 96 से 92% हमने देखा plasma में वाटर था, तो some water along with many many many, यहाँ पे एग्जामिनर खेलेगा, मेनी स्मॉल वाटर सॉल्यूबल, तो स्मॉल तो सारे निकल जाएंगे, उसीलिए मेनी लिखा हुआ है, many small water soluble substance move out into the spaces between the cells, between the cells of tissue, leaving the larger protein and larger protein, ठीक है, and most of the formed elements in the blood vessels, ठीक है, ठीक है। तो क्या होगा कि यहाँ पे तो भाई सम वाटर मॉलिक्यूल्स आ जाएंगे, ठीक है, सम वाटर अलॉन्ग विथ, ठीक है, many small water soluble substances, ठीक है, बाहर आ जाएंगे, ठीक है, move out into the space between the cell tissue having larger protein and most of the most of the form element in the blood, ठीक है। तो जो लार्जर प्रोटीन है जैसे कि फिब्रिनोजेन हो गया, प्रोथ्रोम्बिन हो गया, ये यहीं पे रह जाएगा, ठीक है, और भी बड़े बड़े प्रोटीन है यहीं पे हो जाएंगे, ठीक है। मेजर फॉर्म्ड एलिमेंट्स यहीं पे होगा, मतलब कि मेजर डब्ल्यू बी सी यहीं पे होगा, platelets यहीं पे होगा, आर बी सी यहीं पे होगा, आर बी सी जाएगा ही नहीं, ठीक है। मेजर मतलब कि डब्ल्यू बी सी में जाएगा, कौन जाएगा, बी और टी सेल, मतलब कि लिम्फोसाइट जाएगा, और एम एन भी डायपिडासिस करते हैं तो जा सकते हैं, ठीक है। platelets नहीं जाएगा, आर बी सी नहीं जाएगा, मेजोरिटी यहीं पे होंगे, ठीक है। और जो plasma प्रोटीन के जो स्मॉल, अ, वाटर सॉल्यूबल है वही जाएंगे, ठीक है, ये क्वेश्चन आता है, ठीक है। तो लार्जर प्रोटीन है most of the formed elements in the blood vessels में ही रह जाएंगे। This fluid released out is called interstitial tissue fluid. और ये जब बाहर चले जाएंगे, ठीक है, तो इन्हीं को इंटरस्टिशियल फ्लूइड और टिश्यू फ्लूइड बोलेंगे, ठीक है। ब्लड वेसल से बाहर चले जाएंगे ये सारी चीज़ें, तो इनको इंटरस्टिशियल फ्लूइड और टिश्यू फ्लूइड बोलेंगे, ठीक है। It has the same mineral distribution as the plasma. तो हमें पता था plasma में 90 से 92% वाटर था, तो सम वाटर ही आ रहा था, ठीक है। 6 टू 8% प्रोटीन था, था स्मॉल और मेनी, अ, स्मॉल सॉल्यूबल सब्सटेंस आ रहा है, ठीक है, और जो लार्जर प्रोटीन है वो रह जा रहा है, ठीक है। लेकिन, लेकिन हमें पता था कि अब plasma में जो मिनरल्स होते हैं वो बहुत ही कम होते हैं। यहाँ पे हमने देखा था that plasma में जो मिनरल्स होते हैं ये स्मॉल अमाउंट में होते हैं, ठीक है। हमने देखा था कि plasma में जो मिनरल्स होते हैं वो काफ़ी स्मॉल अमाउंट में होते हैं, ठीक है। तो क्या क्वेश्चन आता है कि, अ, plasma से क्या सिमिलैरिटी lymph में मिलता है, तो ठीक है, तो जो मिनरल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ, अ, lymph है ये सेम एज plasma होता है, ठीक है। It is the same as, ठीक है, इंटरस्टिशियल फ्लूइड में जो मिनरल डिस्ट्रीब्यूशन होता है, ठीक है, मिनरल डिस्ट्रीब्यूशन मतलब कि कैल्शियम, क्लोराइड, अ, सोडियम और बाइकार्बोनेट, इनका जो डिस्ट्रीब्यूशन होता है सेम होता है, बिकॉज ये स्मॉल होते हैं, वाटर सॉल्यूबल होते हैं, ठीक है।
एल्ब्यूमिन ग्लोबुलिन भी निकल जाते हैं, ठीक है। तो ये सेम होता है, ठीक है। मिनरल डिस्ट्रीब्यूशन जो होता है plasma और lymph में सेम होता है। एक्सचेंज ऑफ न्यूट्रिएंट गैसेस, ठीक है, एक्सचेंज ऑफ न्यूट्रिएंट गैसेस होता है इसके जरिए, ठीक है, between the blood and the cells, इसका between the blood and cells का एक्सचेंज ये कराता है, between the blood and you know between the blood and cells. Always, always मतलब कि यहाँ पे एग्जाम है इधर उधर कर देगा, always occur through this fluid, ठीक है, मतलब कि blood जो है डायरेक्ट कॉन्टेक्ट विद सेल नहीं रहता है, इसकी मदद से होता है, ठीक है। क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम में blood is not directly contact with the cell, mammals हैं, हायर ऑर्गेनिज्म है हम लोग, ठीक है। And elaborate network of vessels is called lymphatic system, ठीक है। तो अब बहुत सारा अब आदान प्रदान हो गया, अब थोड़ा बहुत जो भी बचा हुआ है, ठीक है, लिम्फेटिक सिस्टम जो है उस चीज़ को कलेक्ट कर लेगा उस फ्लूइड को एंड ड्रेन बैक कर देगा इनटू द मेजर वेन। यहाँ पे काट करके क्वेश्चन काट करके माइनर वेन कर देंगे तो नहीं, मेजर वेन में डालेगा ना भाई, माइनर वेन में क्यों फिर से पीछे ले आके डालेगा, आगे मेजर वेन में ले जाके डालेगा, ठीक है। This fluid present in lymphatic system, ठीक है, और ये जो फ्लूइड है जो लिम्फेटिक सिस्टम में प्रेजेंट है, लिम्फेटिक वेसल्स में प्रेजेंट है, इसको lymph बोलेंगे, ठीक है। तो वेसल से बाहर निकला इसको इंटरस्टिशियल फ्लूइड और टिश्यू फ्लूइड बोले, और लिम्फेटिक सिस्टम में जो फिर से अंदर आ गया उसको हम lymph बोले। तो lymph उसमें डिफरेंस है, इसमें सी ओ टू आ गया, उसमें ओ टू था इंटरस्टिशियल फ्लूइड में, ठीक है। तो हमने ये देख लिया, ठीक है। Lymph is a colourless fluid, lymph जो है कलरलेस है, क्यों है? Because हमने देखा नेम और जो कलर है ये बेस्ड ऑन द हीमोग्लोबिन होता है, तो इसमें आरबीसी नहीं होता है, तो कलरलेस फ्लूइड है। कंटेनिंग स्पेशलाइज्ड लिम्फोसाइट, स्पेशलाइज्ड मतलब कि बी और टी सेल इसमें होते हैं, ठीक है। एम एन मतलब कि माइक्रो पुलिसमैन और मैक्रो पुलिसमैन भी हो सकते हैं because डायबिटासिस करते हैं। Which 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 are response for immune response, तो lymph का हमारा काम है कि इम्यूनिटी का भी ये ख्याल रखता है, immune response में भी काम आता है। तो हमने देखा कि ये return of interstitial fluid back to the blood कर रहा था lymph, ठीक है, एक्सचेंज करा रहा था nutrients का, और immune response में भी इसका काम आता है। तीन पॉइंट हमने देख लिया। Lymph is an important carrier for nutrients, ये nutrients का कैरी करता है, hormones का भी करता है ये, hormones, ठीक है, hormones, हार्मोन बिकॉज इनका मॉलिक्यूलर वेट छोटा होता है। Fats are also absorb through the lymph in the lacteals, ठीक है, लैक्टियल्स या स्मॉल लिम्फेटिक वेसल्स है। तो क्वेश्चन आएगा कि फैट कैसे, मतलब कि फैट एब्जॉर्ब थ्रू विच, ठीक है, फैट फैट की जगह लिपिड दे देगा, ठीक है। अच्छा, फैट हो गया या लिपिड हो गया, ये lymph में ज़्यादा होता है इन कंपेयर टू blood, ठीक है। क्वेश्चन आएगा blood और लिपिड में, तो मतलब कि blood में फैट कम होता है और यहाँ पे ज़्यादा होंगे, ठीक है, because यहाँ पे फैट का एब्जॉर्प्शन होता है, fat are absorb in the lymph, ठीक है, fat are fats are absorb in the lymph in the lacteals, ठीक है। तो फैट कहाँ पे एब्जॉर्ब होता है lymph में, तो लैक्टियल्स में होता है, ये इस स्मॉल लिम्फेटिक वेसल्स है, ठीक है। और लैक्टियल्स प्रेजेंट कहाँ पे होता है, तो इन तो इंटेस्टिनल विलाई में प्रेजेंट होता है। ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि लैक्टियल्स प्रेजेंट कहाँ होता है, इंटेस्टिनल विलाई। hormones है ह्यूमुलिन वगैरह, फर्स्ट एली लिली कंपनी वाला हमने देखा था। अच्छा, ये स्मॉल इंटेस्टाइन स्मॉल विलाई की बात कर रहे हैं, इंटेस्टिनल विलाई की बात कर रहा है, ठीक है। ईटीसी में गैसेस आ जाएगा, जैसे कि इंटरस्टिशियल टिश्यू फ्लूइड है तो उसमें ओ टू होगा, lymph है तो सी ओ टू होगा, ठीक है। फैट लिपिड होगा blood से ज़्यादा, मेटाबॉलिक वेस्ट होगा, कैटाबॉलिक वेस्ट होगा इसमें, ठीक है।
नेक्स्ट अब हम डायग्राम से समझते हैं जिससे अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। तो ये हमारा कोई पार्ट हो गया, ऑर्गन हो गया, ठीक है। ये हमारा देखो आर्टरी आया, सबसे बड़ा आर्टरी होता है, फिर आर्ट्रियोल्स होता है, फिर ये कैपिलरी में डिवाइड होता है, ठीक है। अब यहाँ पे कैपिलरी डीऑक्सीजनेटेड हो जाएगा, वेन्यूल्स होगा, फिर वेन होगा, फिर सुपीरियर वेना कावा, ठीक है। अब major vein, superior vena cava, ठीक है। अगर ऊपर से आ रहा है तो नीचे से ब्लड आ रहा है एब्डोमेन के नीचे से, तो डायफ्राम के नीचे से, तो inferior vena cava, left atrium, फिर राइट एट्रियम, राइट वेंट्रिकल, फिर पल्मोनरी वेन में जाएगा you know lungs के पास, फिर वो left atrium, left ventricle, aorta के थ्रू सिस्टमिक circulation करा देगा, ठीक है। तो देखो इसका मतलब आर्टरी में क्या होगा, वेस्ट कम होगा because new new आया है, बीपी ज़्यादा होगा because ventricle ने पुश करके अभी भेजा है, ठीक है। इसका मतलब आर्ट्रियोल्स में भी अगर इन दोनों में कंपेयर किया जाए तो आर्ट्रियोल्स में वेस्ट ज़्यादा होगा और बीपी कम होगा इन दोनों में अगर कंपेयर किया जाए तो, ठीक है। लेकिन कंपैरिजन ऐसे चार आता है, तो इसमें सबसे ज़्यादा वेस्ट, इसमें सबसे कम वेस्ट, इसमें सबसे ज़्यादा वेस्ट, इसमें बीपी सबसे ज़्यादा, इसमें बीपी सबसे कम, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं कभी-कभी, जैसे जैसे इलेबोरेट करते जाएंगे कम होते जाएंगे। यहाँ पे कैपिलरी है तो यहाँ पे और ज़्यादा कम हो जाएगा बीपी, ठीक है। क्वेश्चन भी था एक, ठीक है। देखो तो यहाँ कैपिलरी में डिवाइड हो गया, ठीक है। तो मेजर डब्ल्यूबीसी और platelets और आरबीसी यहीं पे रह गए, ठीक है, और कुछ पार्ट यहाँ पे आ गए, ठीक है। क्या क्या आ गए हमने देख लिया है, क्या क्या आ गए, ठीक है, क्या क्या आ गए। ये क्वेश्चन आता है। सम वाटर आ गया because ज़्यादा नहीं आ सकता, स्मॉल और मेनी वाटर सोल्यूबल सब्सटेंस आ गए, ठीक है। और, और लार्जर प्रोटीन को छोड़ दिया जाए, मतलब कि स्मॉल प्रोटीन आ गया, most of the four element को छोड़ दिया जाए तो minor amount of formed element आ गया, मतलब कि डब्ल्यूबीसी वगैरह यहाँ पे आ गए, ठीक है। oxygen भी आ गया, गैस भी आ गया, ठीक है। अब सेल इसका कैटाबॉलिज्म किया, उसने कुछ छोड़ा, ठीक है। तो मेजॉरिटी तो 90% यहाँ पे फिर से कैपिलरी में आए, वेन्यूल्स वेन्स के द्वारा you know चले गए हार्ट के पास, लेकिन जो बचे 10% है भाई, अब उनको भी तो बाहर निकालना है, तो उसके लिए हमारा आता है लिम्फेटिक सिस्टम, ठीक है, लिम्फेटिक सिस्टम। तो ये असिस्टिव सर्कुलेटरी सिस्टम है lymph हमारा, ठीक है। तो ये 10% में क्या क्या होते हैं, देख डब्ल्यूबीसी होते हैं लेकिन ब्लड से कम होते हैं, because हमने देखा फॉर्म्ड एलिमेंट मेजर नहीं है। Plasma प्रोटीन है लेकिन कम है, ठीक है, वो भी वाटर सोल्यूबल और स्मॉल है, ठीक है। मे और सेल डेब्रीज है, ठीक है, मेटाबॉलिक वेस्ट है, गैस में सी ओ टू है because यहाँ इसको अब lymph बोलेंगे तो सी ओ टू है, इधर वाले में ओ टू था, ठीक है। और इसमें बैक्टीरिया भी है, मतलब कि ये हमने देखा कि ये इम्यूनिटी में भी रोल अदा करता है, ठीक है, immune response में भी, इम्यूनिटी के ही लिए ही काफ़ी चर्चित है और एक्सचेंज के लिए। तो इसमें ये ये चीज़ें हो गया because question आता है इसी से, ठीक है।
ठीक है। तो ये अब वेसल्स हो गया, लिम्फेटिक वेसल्स या फिर लिम्फेटिक सिस्टम, ठीक है। अब ये लिम्फेटिक नोड में जाएगा तो देखो कैसे कैसे हो रहा है, लिम्फेटिक कैपिलरी, फिर लिम्फेटिक वेसल्स, फिर लिम्फेटिक नोड, ठीक है। यहाँ पे बीपी कम होते जा रहा है, जैसे जैसे आगे जा रहा है बीपी कम होते जा रहा है, ठीक है। लिम्फेटिक नोड जैसे कि हमने एग्जांपल में स्प्लीन लिया, स्प्लीन हमें जानते हैं ब्लड बैंक है, स्प्लीन लार्जेस्ट lymph node है, ठीक है। उसके बाद ब्लड बैंक के बाद ओ टू वाला सिर्फ होता है इसमें। Then after spleen में बी और टी सेल्स होते हैं, यहाँ पे इम्यूनिटी वाला फाइट होता है, ठीक है। Then after इसको ग्रेवयार्ड बोलते हैं, ठीक है। लार्जेस्ट lymph node है। lymph नोड में आखिर होता क्या है? प्योरिफिकेशन होता है, फिल्टराइजेशन होता है, डिफेंस मैकेनिज्म, फैगोसाइटोसिस में काम आता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ से निकलेगा मेजर वेन में जाएगा, मेजर वेन देखो मेजर वेन, मेजर वेन में आके ड्रॉप होता है। तो यहाँ पे हमारा ख़त्म होता है lymph, ठीक है। कहाँ कहाँ से क्वेश्चन आ सकता है हमने देख लिया, ठीक है। यहाँ से क्वेश्चन आएगा, ये बीपी वाले से क्वेश्चन, ठीक है, मैनी से question, small water soluble substance, ठीक है। मोस्ट लार्जर यहीं पे ब्लड में ही रह जाएंगे, ब्लड वेसल्स में रह जाएंगे, ठीक है। आउट हो गया तो इसको क्या बोलें, ठीक है, इसमें ओ टू है, ठीक है। सेम मिनरल डिस्ट्रीब्यूशन होता है, ये क्वेश्चन आ चुका है, ठीक है। ऑलवेज, ठीक है, बिटवीन द blood है, ऑलवेज अकर थ्रू this fluid होता है, ठीक है। मतलब ब्लड और उसका सेल का वो नहीं होता है, ठीक है, आपस में वार्तालाप नहीं होता है। Lymphatic system drain back to the major vein में करता है, ये इंपॉर्टेंट है। लिम्फेटिक सिस्टम को lymph बोल देते हैं, ये lymph वाला पार्ट है, ठीक है। एंड then ये immune response में मदद करता है, ठीक है। nutrients, hormones, फैट, ये सभी को कैरी कर रहा है, गैस, ये मेटाबॉलिक वेस्ट, ठीक है, बैक्टीरिया वगैरह सब है इसमें, ठीक है। लिपिड मोर होते हैं ब्लड से ज़्यादा। लैक्टियल्स कहाँ पे प्रेजेंट हो, फैट एब्जॉर्ब कहाँ पे होते हैं, लैक्टियल्स में होते हैं। लैक्टियल्स प्रेजेंट क्या होता है, इंटेस्टिनल विलाई में होता है। लैक्टियल्स क्या स्मॉल लिम्फेटिक वेसल्स है, यहाँ से क्वेश्चन आएंगे, ये इसमें होते हैं, सॉरी ये इसमें होते हैं, ठीक है। lymph में ये इंटरस्टिशियल में क्या क्या होते हैं ये देख लेना, ठीक है, बिकॉज यहाँ से क्वेश्चन आता है, ये किसका ब्लड क्या है, किसका वेस्ट कितना है, यहाँ से क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हम स्टार्ट करेंगे circulatory pathway, open circulatory system और क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम, ठीक है। काफ़ी बेहतरीन तरीके से यहाँ पे देख लिया है हमने। अच्छा, ब्लड का एक और हमने चीज़ जब देखा था कि दो सरफेस एंटीजन के बेसिस पे हम देख रहे थे, टू सरफेस एंटीजन, तो आखिर ये है क्या, तो हमने ये वाला चैप्टर देखा था, ठीक है, सेल मेम्ब्रेन, ठीक है। तो हमने सेल मेम्ब्रेन पे यहाँ पे देख रखा है कि सेल मेम्ब्रेन जो होता है, यहाँ पे ब्लड का ही बात किया गया है, क्यों किया गया हमने देख लिया था उस लेक्चर में, ठीक है। तो हमने यहाँ पे देखा कि इसमें सेल का जो plasma मेम्ब्रेन है इसमें बावन परसेंट प्रोटीन होता है, ठीक है, फिफ्टी टू परसेंट जो होता है प्रोटीन होता है, ठीक है, फोर्टी परसेंट जो होता है लिपिड होता है, ठीक है।
एंड एंड एट परसेंट जो बचा वो कार्बोहाइड्रेट होता है, ग्लाइकोप्रोटीन और ग्लाइकोलिपिड, ठीक है। इसके में ईज ऑफ अट्रैक्शन के बेसिस पे किया गया, हमने डब्ल्यूबीसी का देखा कि ग्रेनुलोसाइट साइटोप्लाज्म है, उनके बेसिस पे डिवीजन किया गया था, ठीक है। तो ये जो शुगर है, ठीक है, कार्बोहाइड्रेट, ठीक है, ऑलिगोसेकेराइड जो कि एट परसेंट है, ये cell recognition important role in tissue compatibility, ये सब ब्लड ग्रुप हमने देख लिया था, ठीक है। इससे क्या क्या क्वेश्चन आते हैं, ये कब मतलब केमिकल किया गया तो कब आया, बायोकेमिकल स्टडी किया गया तो क्या क्या देखने में आया, ये सारे क्वेश्चन इससे आ जाते हैं। ये सभी हमने बढ़िया से पढ़ रखा है।